नमस्कार और वेलकम फ्रेंट्स मैं सुरज और मैं चलम आप लोग का भी नंदन करता हूँ मैं आज आप लोग के लिए लेके आया हूँ MS Word का टॉपिक मैं आप लोग से वादा किया था कि मैं DCA का एक एक वीडियो को कम्प्लीट कराऊंगा मैंने वीडियो को पूरा कम्प्लीट कराया था अब मैं आप लोग के लेके आया हूँ MS Word का जिसने भी मेरा पहले वाला वीडियो वाला वीडियो नहीं देखें मैं प्ले लिस्ट में अपने वीडियो को डाल दिया हूँ आप वहां से जाके देख ले हम लोग दूसरा वीडियो स्टार्ट करने वाले MS Word मिदम जीरो लिवल बैस से बताऊंगा एक एक वीडियो को एक एक चीज को मैं पूरा किलियर करूंगा प्लीज आप बारे की से देखें अन तक देखें आपको पूरा समझ में आएगा तो चलिए हम लोग MS Word स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले देखिए MS Word 2007 MS Word का full form होता है Microsoft Office Word तो मैंने पहले भी आपको बताया था कि मैं theory plus lab दोनों कराऊंगा तो चलिए पहले मैं theory समझा देता हूं फिर इसका lab करा दूँगा तो सबसे पहले देखिए लिखा हुआ MS Word is application software its help we create later book, notes, etc कहने का मतलब है MS Word एक application software होता है जिसमें हम लोग later, book, notes कुछ भी बना सकते कहने का मतलब है friends कि MS Word में documents related काम होता आप कोई भी regime by data, यह सब जितना बनाने वाल आपका काम है, सब आपका MS Word में हो सकता है देखिए, आपका MS Word का यह office bottom का यह figure है MS Word का जो पहला part होगा, वो part 1 है, जो आज हम लोग सीखेंगे part 1 में office bottom को मैं पूरा clear करूँगा तो यह देखिए, आपका office bottom का figure कुछ इस प्रकार होता है देखिए, पहला question है new It helps we create a new document कहने का मतलब new मतलब होता नया अधी हम लोग कुछ काम करें, करते करते अगर हम लोग को नया पेच चाहिए तो हम लोग नया पेच ले सकते दूसरा आपका है open open का मतलब होता खोलना कोई भी document अधी आपका ही save करके रखेगो ता आप उसे खोल के देख भी सकते हूँ तीसरा है save तो देखिए हम लोग वही document को खोल के देखेंगे जो पहले से save रहता है तो इसमें हम लोग सीखेंगे कि कैसे हम लोग कोई document को save करते है दूसरा आपका है save as देखिए save और save as में क्या अंतर होता है save क्या होता है कि कोई भी चीज हम एक बार एक नाम से save कर चुके फिर उसको दुबारा नाम से हम save नहीं कर सकते जैसे कि कोई document हम लोग का कोई resume है किसी का मैं सुरज कुमार के नाम से save कर चुका फिर मैं उसे सुरज कुमार के नाम से save नहीं कर सकता है फिर यदि उसे मैं वही नाम से save करना चाहूँ तो उसके लिए हम लोग को करना पड़ेगा save as देखिए आगला है हम लोग का print print मतलब होता है छपाई किताई करते हैं जिसको कहने का मतलब कोई भी चीज़ अगर document हम लोग बनाया है तो उसका print कैसी लेंगे तो हम लोग वहाँ से print पे click करके print निकाल लेंगे इससे मैं details अभी आगे दिखाऊंगा फिर आगला हम लोग का है close कहने का मतलब जब हम लोग कोई new page लेते हैं तो वह page खुलते जाता है या कोई page को हम open करते हैं तो वह page खुल जाता है फिर उससे हम लोग close कैसे करेंगे तो इसमें हम लोग सिखेंगे कोई page कोई close कैसे करते हैं last हम लोग का है exit exit मतलब होता बाहार निकलने कोई भी चीज या कोई भी चीज हम लोग खोल के रखें तो उसे बाहर कैसे निकलेंगे एकजीट कैसे हुए तो यह हम लोग का थियोरी लेबल था चलिए अब हम लोग लैब की और बढ़ते हैं लैब करने से आप लोग को ज्यादा समझ में आएगा तो सबसे पहले हम लोग को एमस वर्ड को खोलना सीखेंगे तो देखिए कोई भी तरह से आप एमस वर्ड को खोल सकते हैं सौट तरह से अगर आप खोलना चाहें तो विंडो और आर प्रेस करें क्या प्रेस करना आपको विंडो और आर विंडो आर से रन होता है कीबोड से आप विंडो आर प्रेस कर करें या OK करें देखिए यह हम लोग का MS Word खुल चुका है इसको maximize कर लेते हैं तो जैसे कि आज मैंने आप लोग को बताया कि मैं आज आज हम लोग इसको पूरा क्लियर करूंगा इसका तो देखिए इसी को करते हैं ओफिस बट्टम यह image मैंने उहां आपको दिखाया भी था देखिए यह आपका office बट्टम तो आज हम लोग इसको पूरा पढ़ें इस पर क्लिक पीजे देखिए जैसे कि मैंने पहला मिनुँ द दिखाया था new देखिए आपका पहला option यह new शो कर रहा है तो मैंने बताया था new से आप नया page ले सकते हो new page ले सकते हो चले मैं कुछ type कर देता हूं जैसे कि मैं type कर दिया सागर computer अब मुझे इस page पर काम नहीं करना है मुझे new page चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे इस पर क्लिक करेंगे यहां से new पर क्लिक करेंगे और यहां से करेंगे create देखिए हम लोग नया page आ गया इसको भी यहां से maximize आप कर सकते है तो आपने सीखा कैसे अब बताता हूं कि से माल लेज़े कुछ भी मैं type करते हैं सूरज इस पर काम आप नहीं करना हम लोग कुछ भी type कर दीजे इस पर काम नहीं करना तो नया page लेने के एक और तरीका है ctrl plus n shortcut आप याद रखे ctrl plus n यह देखिए नहापेज आगे इसको maximize कर लीजिए देखें तो हम लोग सीख लिए नहापेज लिए दूसरा मीनु को और बढ़ते हैं दूसरा मीनु हम लोग का है open कि कोई भी data अधी मैंने सेव करके रखा है तो मैं उसे open करके देख सकता हूं तो open पर जैसे मैं क्लिक करता हूं देखी यह open खुल गया आपको यह बात याद रखना कि आपका data जहां से वह वह ही से खोल सकते हूं जैसे कि यदि मेरा डाटा डाउनलूड में तो मैं डाउनलूड में से जाके देखूंगा, डाउनलूड से ओपेंड करूंगा, यदि मैं डॉकुमेंट में रखा हूँ, से डॉकुमेंट से देखूंगा, तो देखिए मैंने अपना डाटा को डॉकुमेंट में रखा है, जै देता हूं open का shortcut होता आपका control plus O क्या shortcut में ने बताया control plus O ध्यान से आप सुने open का shortcut control plus O कीबोड से प्रेस करना आपको control O देखिए control O के direct आपको open का box खुल गया जैसे मैं resume वाला एस पर play कर लेता हूं इस पर click किया यहां से open देखिए खुल गया मेरा resume वाला पेज इसको स्रिफ maximize करना है देखिए मेरा resume वाला पेज खुल जुगा है तो आपने new सीखा open सीखा तीसरा मीन हुए save क्या है save तो चलिए कुछ भी हम लोग save कर सकते हैं तो save कैसी करें कुछ भी नजा page पहले एक लेते हैं हम लोग new में जाते है create पे click करते हैं यह खुल गया new page अब हम लोग क्या करते हैं कुछ पहले बनाते हैं तो नशेव करेंगे तो चलिए हम लोग लिखते हैं कुछ भी जैसे मैं लिखता हूँ सुरज कुमार मैंने नाम टाइप किया सुरज कुमार इसको यहां से select कर सकते हैं कुछ इसमें editing आपको बता देता हूँ जैसा मैं इसे select करना है तो left click दबाके इधर by side आपको लेना है तो देखिए select हो गया एक तरीका और select का control प्लस ए control ए दवाने से आपको direct select हो जाएगा देखिए select हो गया आप इससे आप बड़ा करना चाहिए क्या करना चाहिए बड़ा तो देखिए बारा जो लिखा हूँ यह size रहा font size इससे बड़ा कर सकता है तो माल यहां आपको इसको थोड़ा italic करना italic मतला 3OOD करना word को तो तो देखिए italic कर सक्ते है अंडरलाइन देना थे आस अंडरलाइन दे सकते हैं और अधीसको बड़ा करना और इस से भी जाधा बड़ा तो देखिए यह grow कहत तश्को चया क्या करता है Cohen इससने प्लिक कि वह लग अपड़ा यह देखिए हम लोग का सुरज कुछ आगा आगा आप हम लोग क्या करेंगे इसको सेव कर लेगे पेज को जो लोग का अगला मीनू था तो देखिए सेव दो तरस ही कर सकते या तो यहां से सेव पर क्लिक किजिए यह सेव का स्वाट काट होता है कंट्रोल प्लस एस या तो सेव पर क्लिक के जिये देखिये बॉक्स खुल जाय से अहीं विले वैले वालए देखिए सेव का बॉक्स कुल ऑ heck कि आप प्रेस करें कीबोड से कंट्रोल प्लस एस सेवे भाज यह करना के नाम से ही भाई डिफ्रल्ट जो लिखाता वह यह आ जाता हाँ, हम द्दूसरा नाम से भी save कर सकते हैं, जैसे मैं ले तहो PC, अबसे save करना मुझे, बस documentary क्लिक करना, और यहां से save क्लिप करना यह देखे मेरा save हो चुका, आप हम लोग आगला मिनई को पाजएगे, save के बाद आगे वाला जामीनू है scoop सब्सक्राइब करना चाहूं तो यह से नहीं होगा चुकि यह सेव करने के लिए अलगसी एक ऑप्सन बनाया है जिसको हम लोग करते हैं सेव एज तो इसका सॉटकट होता है बिषंट करती है फटीयोडड इसका सॉटकट क्या हता है अप टुवर की बोर अपके लिखिए लिखा वोगा फंसन मोलां की में एक किलिक करें तो चलिए मैं जैसे कीबोड से अब टुवर क्लिक कर लेता हूं या फिर से विआज पर यहां से क्लिक करता हूं कि देखिए सेवज खुल गा हम लोग का इसमें यह भी बताएगा कि यह डोकुमेंट पहले से किस नाम से शेव था तो PC के नाम से से शेव था अब मैं इसको कबीर के नाम से शेव करता हूं के ए बी आई या अब यहां से सेव पर क्लिक करता है देखिए यह डाटा भी हम इसमेंट रेजूम कुछ भी बनाते है उसका प्रिंट चाहिए हम लोग को जैसे कि मैं एक डॉकमेंट याँ बंप एंट कर लेताँ औहरे गया रेजूम मैंने क्रेट किया था था इसम इसको प्रिंट देना है कोई कस्टमर आया मेरे पास रेजूम बनाया उसको प्रिंट तो हम लोग print कैसे देखें, ध्यान से सीखें print को, हम लोग office bottom में जाएंगे, print का shortcut होता control plus P, या फिर print पर click कर देगे, या control plus P को click करेंगे, तो चलिए हम लोग control plus P click करते हैं, ये देखें print खुली है, तो देखें printer का आपको मैं एक एक चीज को बारे किससे सीखाता हूँ, आप आपके पास जो printer है, उसका model number यहास select करना है, फिर से सुन लीजे, आपके पस जो भी printer है, उसका model number यहास select करना है, अगर Ipson का देखें, मेरा Ipson का था, तो Ipson सू कर रहा है, यादि आपके LG का हो गए, HP का हो तो जो होगा, आपका यहाँ सू करेंगे, वह आप click करेंगे, आपका अधी model नमर यहां शूर नहीं कर रहा है तो याद रखिए कि आपका प्रिंस्टर सिस्टम से क्नेक्ट नहीं है उसका cassette इंस्टॉल करना पड़ता उसका CD जो है उसको इंस्टॉल करना पड़ता वह आप इंस्टॉल कर ले दुकान में या किसी से करवा ले यह बात ध्य प्रिंट तीन टैप का होता है एक होता है current पेज़िज एक होता है इंस्ट्रेंट से निकाल सकते हैं सबसे पहले अधी आपका all पर टिक है कि करेंट पेज का अत्त है कि यादी आप सामने वाला पीज में जैसे कि support आप मानए आपके पाश 10 पेज अपन आपका 10 पेज इसमें टाइप है 10 पेज वरड में कितना टाइप आपका 10 पेज लेकिन मुझे 10 पेज का प्रिंट नहीं चाहिए मुझे स्रिफ चाहिए फस्ट व मैंने प्रिंटर को अपना ओप रखा है ठीक है समझें देखिए आगला मीनुम लोग समझें दूसरा फिर हम लोग प्रिंट पर जाते हैं क्रेंट पर समझें सामने वाला अब है पेजीज देखिए मेरे इंटरव्यू में एक बार मैंने गया था एंजियो के संस्ता में तो उ कितनी पैज आपके पास? 10 पैज है आर आपकोई दसहों पेज का प्रिंट नहीं चाहिए वह बोलेगा पहला नहीं चाहिए दूसरा नहीं चाहिए? तीसरा चाहिए छथा चाहिए? मतलब by numbering 10 page में कोई number 5 page या 6 page ही बोलेगा चाहिए बाकी सब ठड़ जाए supported माल लिजे मेरे पास 10 page लगाता ले वो बोल देगा क्या कि मुझे चाहिए 5 और 10 पेज का print चाहिए और कोई print नहीं चाहिए तो उस टाइम हम क्या करेंगे pages पर click करेंगे और श्रिफ लिख देंगे 5,10 बस 5 और 10 का ही print निकलेगा बाकी किसी का print नहीं निकलेगा आपने समझा मैंने क्या बताया कि 10 page आपके पास लेकिन तो 5 और 10 का ही print निकलेगा बाकी किसी का print नहीं निकलेग आधी आपके पास 10 पे जर बोला 10 का भी प्रिंट चाहिए टोटल तो या तो आल पे स्लेक्ट कर सकते हैं या फिर यहां डारेट लिख सकते हैं एक दीजिए हाइफन या डैस जिसको कहते हैं वह आप दे दीजिए और 10 लिखे दीजिए बस आपकर एक से 10 लगाता प्रिंट न उतना ही प्रिंट चाहिए देखिए एक्जामनार अधिर डीप से और कोस्चन करेगा तो क्या कर सकता है जैसे बोल देगा आपका पूरा पेज टाइप है एक पेज बोलेगा मुझे पूरा पेज का प्रिंट नहीं चाहिए मुझे सिर्फ यह रिजूम लिखा हुआ सिर्फ अब प्रिंट सिर्फ रिजूम का निकलना चाहिए तो उस टाइप हम लोग स्लेक्शन का यूज करेंगे इसको स्लेक्ट कर लेंगे यहां से जाएंगे प्रिंट पर यह देखिए आपका स्लेक्शन हाइलाइटेट हो गया जब तक आप वहां स्लेक्शन नहीं करेंगे तब जो स्लेक्ट कर लिए और यहां से स्लेक्शन पर क्लिक कर लिए और यहां से ओके कर दी तो जो स्लेक्ट किये बस उसी का प्रिंट निकलेगा बाकी किसी का प्रिंट नहीं निकलेगा चलिए मैं एक और चीज यह सब बता देता हूं यहां देखिए दिया हूँ आपका नम्मर प्रिंट को पूरी अच्छी तरह से यदि आपने मेरी बात को ध्यान से सुना तो मुझे नहीं लगता आप किसी में डायूट होगा चलिए हम लोग आगला मेनु देखते लास्ट क्लोज था हम लोग का नॉट्स में क्या था लास्ट मेनु बहुत आपने सोचते होंगे कि सर न्यू बता है ऑपन बता है से एज बता है प्रिंट बता है प्रिपेर सेंड और पब्लिस क्यों छोड़ दी होगा एक-एक पेज को क्लूज करना तो हम लोग क्लूज कैसे करेंगे यहां से देखिए ओफिस बटम में जाएंगे और यहां से क्लूज पर क्लिक करेंगे एक पेज क्लोज हो गया फिर यहां से जाएए क्लोज पर क्लिक किजिए दूसरा पेज भी क्लिक हो गया जितना प CTRL W से Kreuz, तो CTRL W पेज करें, देखे यह पूच्ता, आप सेव करना चाहते है, इस Page को, मतलगा यह Page पहले से सेव नहीं था, नहीं करना चाहते है, नो करेंगे, ड्रेक्ट क्लोज हो जाएगा, ब्रेक्स का, क्लोज हो जाएगा, ते हमारा सारा Page क्लोज हो चुका है अब मुझे बाहर निकलना तो यहां से exit पर क्लिक कर दे यह देखे cross bottom आपको दिक रहा है या फिर एक option और है देखे यहां लिखा हो exit word हमको word से बाहर निकल ले तो हम लोग word से बाहर निकल चुके तो friends आज मैंने आपको पूरी detail से theory plus lab दोनों कराया MS Word का part 1 मैं बहुत ही जल्द आपनों के लिए part 2 लेया हुआ अधी आपको मेरा वीडियो पसंद आयो तो please like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए, thank you for so watching, thank you, thank you